आपका ब्रेक अप किसी भी विजन से हुआ हो चाहे किसी ने किसी को भी छोड़ा हो अगर आप चाहते है कि इस बात का ऐसास दिराना या उसे आप वापस अपनी लाइफ में चाहते हो तो यह फॉर्मॉला आपके बड़े गाम आएगा दोस्तों लड़के और लड़कियों में यहाँ अलग-अलग situation होती है जो तरीके लड़कियों को जलाने में काम आएंगे वहाँ तरीके लड़कों को जलाने में शायद उतना कारगर सावित ना हो पर आज के जो हमारे tips है वो आपके लिए है वहाँ इतने जवरदस्त है कि आपको प्यार में धोका दिया है तो या फिर अगर आप उसको वापित अपने जिन्दगे में पाना चाहते हैं तो हमारे ये tips सब हासिल करने में आपको बहुत मदद करेगा साथ जवरदस्तर के यहाँ है कि आप अपने किसी दोस्त या friend जो लड़का हो उसके साथ जादा close हो जाए उसके साथ जादा वाते करें उसके साथ जादा हसे जादा खेले और यहाँ खास करके उस समय करें जब वहाँ लड़का या आपका boyfriend आपके सामने हो इस चीश को दे कि कभी जो लड़की उसकी girlfriend हुआ करते थी आज किसी और के साथ इतना खुश है इतना जादा हस केल रही है वहाँ चाहता है कि वहाँ सिर्फ मेरे साथ हसे मेरे साथ खेले तो कही न कहीं वहाँ इस चीश को देखकर परिशान हो जाएगा और आपसे आकर यह कहेगा क्यों इ तो आपके पास जरूर आएंगे और अगर उसके आपको धोका दिया है तो यह उसके लिए बहुत जवर्दस सववक होगा आपको अपने ex-boyfriend या उस लड़के के सामने इतनी खुपसुरत बनकर जाना है जैसे कि फिल्म की heroine हो और आपको इतनी खुपसुरत देखना है उस के सामने जैसा उसको आपको पहले कभी न देखा हो जिससे कि उसके पूरी तरह तोते उड़े आए यहा टीच इतना जवर्दस है कि वहाँ भी अपसुस करेगा और आपका ex-boyfriend यहां सोचेगा कि यहां मैंने क्या गल्दी कर दिया इतनी खुपसुरत गर्फरेंड इतनी ख कोशिश भी नहीं करेगा कई बार ऐसा होता है कि ब्रेकव हो जाने के बाद वाफरेंड और गल्फरेंड एक दोस्त की तरह आपस में बातचित करते हैं तो यकिनन है कि अगर आपका कभी किसी से रिलेशन था तो आपके हिसाब से बातचित होती रहेगी फोन पर तो यहां पर आपको यहां करना है कि जब कभी भी उसका फोन करे तो उसके फोन को होल्ड पर डाल देना है और उसे वेटिंग में रखना है जिससे कि वहां बहुत जादा जलने लगेगा बहुत जादा जलन होगी उसे अगर आपने कभी किसी से प्यार किया है तो आप जानेंगे कि या गट करने की गोशिश करना है, जब भी आप सामने कहो कि अरे यार मुझे काम याद आ गया मुझे वो काम याद आ गया मुझे अभी जाना है अभी क्लास का टाइम हो गया इससे पूरी तरह इग्लोर करो इससे बात ही अमत करो और तभी अगर कोई आपका दूसरा फ्रेंड या सहली आपके सामने आ जाए तो उससे बहुत टाइम तक बात करो देखना ये तरीका इक्ता जबरदस है कि आपको बॉइफरेंड सचेगा अरे यार यार ये उसके मेरे लिए टाइम ही नहीं है तो आपके सहली के साथ कितना जादा बात कर रही है वो यकिनान उसके गल्थी का ऐसास होगा अरो की जाओ आपको बस्वाबचा लाएगा